हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की तैयारी? हम आपसे आशा करते हैं कि आप अपने पूरे जोश और जुनून के साथ, पूरे जोश और खरोश के साथ अपने पढ़ाई में लगे हुए होंगे, और लगे भी क्यों ना, एग्ज़ाम सर पे है। तो अब इसके आगे चलते हम लोग, हम आपसे आशा करते हैं कि आप इसके पहले के हमारे वीडियोज़ को ज़रूर से देख रहे होंगे। विशेष रूप से हम बात करें तो इसके पहले हम लोग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के सेक्शन में क्लोज टेस्ट टॉपिक को डील कर रहे थे। तो cloze test part one, part two और पार्ट थ्री, इन तीन सेक्शंस में हम लोगों ने क्लोज टेस्ट को पढ़ा। क्लोज टेस्ट का जो थर्ड पार्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें एक डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स करके हमने आपको क्लोज टेस्ट का स्टोरी पढ़ाया था। ठीक है, उस क्लोज पैसेज में आप ज़रा ध्यान से जाकर देखने का प्रयास कीजिएगा। उसमें हमने आपको क्लोज टेस्ट के एक नए पैटर्न से आपको इंट्रोड्यूस किया था, और इसका मकसद ये था क्योंकि ये पैटर्न जब आपके एग्ज़ाम में पहली बार पूछा गया था तब आप में से मैक्सिमम बच्चे गलत करके आए थे, और बहुत सारे बच्चे तो उस पैटर्न को देख के समझ ही नहीं पाए थे कि इसमें करना क्या है सर। और ऐसे बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे क्या, अ, मैक्सिमम बच्चों ने उस क्लोज पैसेज को, क्लोज टेस्ट के सेक्शन को टच ही नहीं किया था, सीधा स्किप करके आ गए थे। जबकि हकीकत ये था कि वो क्लोज टेस्ट का जो क्वेश्चन पूछा गया था बेहद आसान था, बहुत ही ज़्यादा आसान था, जिसमें कि सभी बच्चे पूरे के पूरे क्वेश्चन सही मार के आ सकते थे। बट पैटर्न ही ऐसा सेट किया गया जिसको देख के आप में से मैक्सिमम बच्चे कंफ्यूज हो गए और उसको टच ही नहीं किए, बिना टच के बाहर आ गए। बात समझ में आई? तो इस सेक्शन को ज़रूर से जाके देखिएगा, क्योंकि यदि इस बार आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है, यदि इस बार आपके CHSL और CGL दोनों में से किसी भी एग्ज़ाम में यदि वो पैटर्न रिपीट किया जाएगा तो वहाँ पे आप क्वेश्चन को छोड़ के मत आइएगा, क्वेश्चन में गलती मत कीजिएगा। ठीक है, चलिए तो अब इसके आगे चलते हैं हम लोग। अब आज हम लोग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के सेक्शन में क्लोज टेस्ट के बाद आज एक नया टॉपिक शुरू करते हैं। हमारा आज का नया टॉपिक है सेंटेंस rearrangement. क्या है? Sentence rearrangement. इसी को हम लोग Parajumbles भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसी को हम लोग Parajumbles भी बोलते हैं। SSC के लैंग्वेज में बच्चे इसी को PQRS भी बोलते हैं। अब PQRS ही क्यों बोलते हैं ये भी हम चर्चा कर लें, क्योंकि अपने SSC के एग्ज़ाम में जब भी कभी आप देखेंगे तो मैक्सिमम टाइम्स, मैक्सिमम टाइम अधिकतम बार जब भी कभी सेंटेंस rearrangement का क्वेश्चन पूछा गया तो उसमें देखेंगे कि PQRS के पैटर्न पे आधारित ही पूछा गया, PQRS का ही यूज किया गया, इसीलिए बच्चे इसको PQRS के नाम से भी जानते हैं। तो आप चाहे इसको Parajumbles कहें, आप चाहें तो इसको सेंटेंस रीअरेंजमेंट कहें, आप चाहें तो इसको सिंपली रीअरेंजमेंट कह लें, या आप चाहें तो इसको PQRS कर लें। ये सभी एक ही चीज़ें हैं, कुछ भी अलग नहीं है, ठीक है। तो अब आज के इस क्लास में रीअरेंजमेंट में हम लोग क्या कुछ सीखने जा रहे हैं, सबसे पहले यह हम आपको सिखाते चलें। देखिए, PQRS या जो रीअरेंजमेंट है इसको बनाने के कुछ कॉन्सेप्ट हैं। कॉन्सेप्ट क्या है भाई? तो with the help of pair of conjunction, with the help of pair of conjunction and connectors हम लोग एलिमिनेट करते हैं कि सेंटेंस जो भी गिवन होते हैं आपको, चार सेंटेंस या छः सेंटेंस जो भी आपको गिवन होते हैं। SSC में बेसिकली चार सेंटेंस ही हम लोगों को देखने को मिलते हैं, चार पार्ट में ही देखने को मिलते हैं। तो जो चार पार्ट में सेंटेंस आपको गिवन होता है उसमें से पहला कौन सा नहीं होगा उसको एलिमिनेट करने में कनेक्टर्स का बड़ा रोल होता है, कंजक्शन का बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो कंजक्शन से हमारा पहला सेंटेंस सामान्य तौर पे शुरू नहीं होता, प्रेपोजिशन से हमारा सेंटेंस जो पहला सेंटेंस है वो भी सामान्य तौर पे शुरू नहीं होता। सामान्य तौर पे हम बता रहे हैं क्योंकि इंग्लिश में कुछ भी हार्ड एंड फास्ट नहीं है, ठीक है, सब कुछ चेंजेबल है, सारी चीज़ें कैसी है, चेंजेबल है। तो सारी इन सभी बातों को हम लोग सीखेंगे, इन सभी तथ्यों पे हम लोग चर्चा करेंगे। अब इसको दो तरीके से पढ़ा जाता है और पढ़ाया जाता है। पहला तरीका कि आप इसके सारे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को एक साथ सीख लें और उसके बाद क्वेश्चन लगाना शुरू करें। जब आप क्वेश्चन लगाना शुरू करते हैं तो थ्योरी तो पढ़ते समय हम लोग सीख लेते हैं, वहाँ पे सारी चीज़ें आसान लगती है। ये ठीक वही बात है जैसे आप मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश जब पढ़ते हैं या कोई भी टॉपिक आप पढ़ते हैं किसी भी सब्जेक्ट का, तो उसका थ्योरी पढ़ते समय तो सारी बातें आपको समझ में आती हैं, बट जब उस टॉपिक से, उस चैप्टर से रिलेटेड आप क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं तो वहाँ पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत होती है, क्योंकि तब आप उसका कॉन्सेप्ट, उसका फॉर्मूला, उसका रूल करीब करीब भूल चुके होते हैं, आपसे मिस होता रहता है, ठीक है। इसलिए हम लोग इसको साथ साथ पढ़ेंगे, मतलब ये कि क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन को कैसे डील करना है एट ए टाइम, उसमें यदि कोई कॉन्सेप्ट है तो उसको हम लोग सीखेंगे, ठीक है। और सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन जो आपके टीयर वन में पूछा जाता है वो काफ़ी ईजी पूछा जाता है, काफ़ी ईजी पूछा जाता है, ठीक है। यदि कभी आपको टीयर वन के एग्ज़ाम में, चाहे वो CGL हो या CHSL हो, दोनों में से कोई भी एग्ज़ाम हो, यदि उसके टीयर वन में आपको बड़े-बड़े सेंटेंसेस देखने को मिले तो बड़े-बड़े सेंटेंसेस को देख के आप घबराना मत, बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि उसका सर्टेन कॉन्सेप्ट है, ट्रिक है, आइडिया है जो हम लोग आज ही के क्लास में सीखेंगे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम आपको इंट्रोड्यूस करते चलें कि अपने SSC बोर्ड के द्वारा पूछे जाने वाले एग्ज़ाम में किस किस पैटर्न के रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे पैटर्न, उसका कौन-कौन से पैटर्न हैं जिस पे अभी तक SSC exam में क्वेश्चन पूछे गए। उसके बाद हम लोग चलेंगे यहाँ से आगे की ओर, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं।
और यहाँ से देखना शुरू करते हैं। ये हमारा टॉपिक है रीअरेंजमेंट। अब इसमें हम लोग यहाँ से आगे चलते हैं और सबसे पहले हम आपको दिखाते चले, ये देखिए, ये सबसे पहला, सबसे पुराना, सबसे ज़्यादा पॉपुलर SSC का पैटर्न है रीअरेंजमेंट का। इसमें आपको क्या गिवन होता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस गिवन होता है और यहाँ पे लास्ट सेंटेंस आपको गिवन होता है। बीच में आपको चार सेंटेंसेस गिवन होते हैं या क्लोजेज आपको गिवन होते हैं और इनको आपको अरेंज करना होता है कुछ इस तरीके से कि वन से लेके सिक्स तक, वन से लेके सिक्स तक पूरा का पूरा एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बन सके, ठीक है, मीनिंगफुल एक शॉर्ट स्टोरी बन सके। क्लियर बात समझ में आई? अब इसमें देखिए, इसको बनाना आसान होता है, इसका बनाने का जो तरीका है काफ़ी इजी होता है, क्योंकि इसमें फर्स्ट आपको ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं होती है। तो आप सिंपली फर्स्ट सेंटेंस को पढ़िए, लास्ट वाले से हमें कोई मतलब नहीं होता है। सिंपली फर्स्ट वाले को हम लोग पढ़ते हैं और फर्स्ट वाले को पढ़ने के बाद हम लोग इधर चलते हैं और सबसे पहले कि आपके SSC exam में जितने भी क्वेश्चन रीअरेंजमेंट के पूछे जाते हैं, इनको सॉल्व करने में इनके ऑप्शन का बहुत बड़ा रोल होता है, इनके ऑप्शन का बहुत बड़ा रोल होता है। तो सबसे पहले अभी हम आपको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो एक ये पैटर्न हो गया, इसमें देखिए यहाँ पे कोई भी ऑप्शन हमने नहीं लगाया, ठीक है। ऑप्शन की बात हम लोग तब करेंगे जब हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये पहला पैटर्न है और सबसे पुराना, सबसे ज़्यादा पॉपुलर पैटर्न है SSC बोर्ड का। नेक्स्ट इसके बाद देखिए उसी से रिलेटेड यहाँ पे फर्स्ट और सिक्स, यहाँ देखिए ये जो पहला और छठवां सेंटेंस था, फर्स्ट एंड सिक्स्थ सेंटेंस को यहाँ से रिमूव कर दिया गया और रिमेनिंग ये चार पार्ट आपको यहाँ पे गिवन है। देखिए अब इसमें आपको ढूंढना होता है कि पहला कौन सा होगा, फिर सेकंड कौन सा होगा, थर्ड कौन सा होगा और फिर चौथा कौन सा होगा। बात समझ में आई? तो यहाँ पे आपको कनेक्टर्स का रोल देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें सबसे पहला हमारा वर्क ये होता है कि हम कैसे पहचानें कि हमारा सेंटेंस किससे शुरू होगा, हमारी जो स्टोरी होगी इन चारों में से कौन सा वो पार्ट है, PQRS, इन चारों में से कौन सा वो पार्ट है जिसको हम सीक्वेंस नंबर वन पे रखें, फिर उसके बाद चलते हैं सेकंड पे, थर्ड पे एंड फोर्थ पे, ठीक है। तो ये दूसरा पैटर्न था और इसी पैटर्न पे बेस्ड आप देखेंगे कि यहाँ पे ये जो PQRS लिखा हुआ है इसको थोड़ा सा राउंड अबाउट कर दिया गया, मतलब इसको थोड़ा सा चेंज कर दिया गया। चेंज करके आप देखिए यहाँ पे आपको दे दिया गया ए बी सी डी के नाम से। अब ज़रा आप ध्यान से इसको देखने का, सीखने का, समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पे PQRS का नाम दिया गया था, चार सेंटेंस यहाँ पे गिवन थे। सिमिलरली यहाँ पे भी आप देखिए आपको चार सेंटेंसेस गिवन है, यहाँ पे PQRS की जगह क्या दे दिया गया, ए बी सी डी दे दिया गया, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसका जो नाम चेंज किया गया PQRS से ए बी सी डी में, इसके जगह एल एम एन ओ पी ऐसा कुछ भी दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये तीसरा पैटर्न था।
ये देखिए, ये है हमारा थर्ड, मतलब ये एक अलग पैटर्न। इस पैटर्न में क्या गिवन होता है, तो आपको फर्स्ट सेंटेंस यहाँ पे गिवन होता है, इसमें छठा सेंटेंस आपको गिवन नहीं होता है, सिक्स्थ सेंटेंस आपको गिवन नहीं होता है, और ना ही इसमें फोर्थ सेंटेंस आपको देखने को मिलता है। इसमें क्या देखने को मिलता है, तो यहाँ पे एक सेंटेंस या क्लॉज आपको गिवन रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि तीन सेंटेंस या तीन क्लॉजेज आपको यहाँ पे गिवन होते हैं, और फिर इससे रिलेट करते हुए ये जो पहला पार्ट गिवन होता है ये फिक्स है कि इसको हमेशा रखना है फर्स्ट प्लेस पे। इसके बाद इन तीनों को आपको रिलेट करके देखना होता है कि इसके बाद दूसरे नंबर पे कौन आएगा, फिर तीसरे नंबर पे कौन आएगा, चौथे नंबर पे कौन आएगा। मतलब ये जो पार्ट है ये फर्स्ट, उसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इस तरीके से आपको अरेंज करना होता है। यहाँ पर भी देखिए आपको क्या देखने को मिलेगा कि यहाँ पे ये जो पी क्यू आर करके दिया हुआ है, इसकी जगह देखिए अगले पैटर्न में क्या किया गया, तो सब कुछ सेम है। यहाँ भी देखिए आपको सेंटेंस या क्लॉज दिखाई दे रहा है और यहाँ भी आपको तीन सेंटेंसेस या क्लॉजेज आपको दिखाई दे रहे हैं। बट इसके पहले यहाँ ये जो पी क्यू आर लिखा हुआ था, यहाँ पे देखिए इसको एक्स वाई जेड का नाम दे दिया गया। अब जैसे ही बच्चे इस पैटर्न के अलावा इस पैटर्न पे आते हैं, एक्स वाई जेड देखते हैं तो आप थोड़ा सा नर्वस होना शुरू करते हैं। आप में से बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा प्रॉब्लम होता है। बात समझ में आई? तो ये टोटल ऐसे पैटर्न थे रीअरेंजमेंट के जो अब तक आपके SSC एग्जाम में पूछे गए, ठीक है, देखने को मिले। तो इन सारे पैटर्न्स के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन मुख्य रूप से हम लोग किस पे ज़्यादा वर्कआउट करेंगे, तो इस वाले पैटर्न में। अब ये ए बी सी डी के नाम से हो या पी क्यू आर एस के नाम से हो, क्योंकि अभी जब से टी सी एस ने आपका SSC exam कंडक्ट करना शुरू किया है, आपका पेपर लेना शुरू किया टी सी एस ने, तब से मैक्सिमम टाइम यही देखा जा रहा है उन्नीस बीस से कि इसी A B C D pattern में क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, ठीक है। बट मेरा काम है as a mentor, as a teacher कि हम आपको उन सभी पैटर्न से इंट्रोड्यूस करें और उन सभी पैटर्न की हम आपसे प्रैक्टिस करवा लें, ठीक है। इन सभी बातों को हम आपको डिलीवर कर दें, सिखा दें, समझा दें, आपके दिमाग में इसको बैठा दें कि इनमें से ही कोई ना कोई एक पैटर्न आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनमें से कोई भी एक पैटर्न जब भी कभी आपके किसी भी एग्ज़ाम में दिखाई दे तो आप उसको कैसे आसानी से सॉल्व करेंगे। तो हम लोग अपने क्लास की शुरुआत यहीं से करेंगे, ठीक है। इसमें भी देखिए ये जितने भी टाइप्स हमने आपको दिखाए, इसमें से किसी भी टाइप्स में देखिए हमने कोई ऑप्शन नहीं लगाया है, ठीक है। तो अब हम लोग चलेंगे ऑप्शन के साथ यहाँ से, यहाँ से यहाँ पे देखिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन यही है। यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, तो हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन नंबर, सॉरी, ये फर्स्ट सेंटेंस गिवन है। क्या गिवन है? फर्स्ट सेंटेंस यहाँ पे हम लोगों को गिवन है। अब फर्स्ट सेंटेंस के बाद देखिए ये जो फर्स्ट सेंटेंस है ये गिवन है और ये सिक्स्थ सेंटेंस गिवन है, अर्थात तो फर्स्ट और लास्ट दोनों फिक्स हैं।
अब बीच का जो चार सेंटेंस है इसको हमको अरेंज करना है, इसके सीक्वेंस को हमें अरेंज करना है। तो हम अभी थोड़ी देर पहले आपको बता रहे थे कि SSC बोर्ड के द्वारा पूछे जाने वाले सभी एग्जाम्स में जो रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनको सॉल्व करने में इनके जो ऑप्शंस होते हैं इनका बड़ा अहम भूमिका होता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे कोई ऑप्शन गिवन नहीं है और सिंपली आपसे कहा जाए इसको रीअरेंज करने के लिए, तो रीअरेंज करने के कई तरीके हैं। अब सबसे पहला तरीका, ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश ठीक होती है, अच्छी होती है, एवरेज लेवल से ऊपर होती है, या ऐसे बच्चे जो इंग्लिश मीडियम में पढ़ के आते हैं, उनका एक हैबिट होता है। क्या हैबिट होता है भाई? तो एवरेज या एवरेज लेवल से ऊपर के जो बच्चे हैं उनका क्या हैबिट होता है? तो उनका हैबिट होता है कि सारे सेंटेंसेस को हम पढ़ेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि कौन सा पहले नंबर पे, कौन सा दूसरे नंबर पे, या फर्स्ट एंड सिक्स अगर फिक्स है तो फर्स्ट के बाद सेकंड कौन सा होगा, थर्ड कौन सा होगा, फोर कौन सा होगा, फाइव कौन सा होगा, वगैरह वगैरह। ठीक है, आपको इसमें ज़रा सा भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए आप यहाँ पे इन चारों ऑप्शन को देख पा रहे हैं, चारों ही ऑप्शन में देखिए क्या कॉमन है, चारों ही ऑप्शन एक ही वर्ड से शुरू हो रहा है, आर। मतलब ये फिक्स है कि वन के बाद क्या आएगा, तो ये आएगा, मतलब ये हो गया मेरा सेकंड। वन के बाद क्या आएगा, तो टू आएगा। ठीक है, टू में कौन सा होगा, आर होगा। अब जरा ध्यान से आप देखिए, चारों ऑप्शन चूंकि आर से शुरू हो रहे हैं इसलिए हम लोगों को काम करने की ज़रूरत है आर के बाद, तो हमें फर्स्ट के बाद सेकंड ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। अब हम लोगों को क्या चेक करना है, आर के बाद क्यू आएगा या आर के बाद एस आएगा या आर के बाद पी आएगा। ठीक है, इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। ठीक है, और केवल ऑप्शन का यूज़ करके आप बहुत सारे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कई बार आप देखेंगे बड़े-बड़े क्वेश्चन आपको यहाँ पे डराने वाले दिए हुए रहेंगे, उसकी लंबाई बड़ी-बड़ी रहेगी। तो ऐसे बच्चे जिनका इंग्लिश वीक होता है, ऐसे बच्चे बड़े-बड़े सेंटेंसेस को देख के ही डर जाते हैं। तो आपको डरने की ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं है। इसके छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं, इस छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का यूज़ कीजिए और फटाफट इनको बना लीजिए। अब आप ज़रा आ जाइए, सबसे पहले आर को आप एक बार रीड कर लीजिए। देखिए फर्स्ट को रीड करें, in the first year on his reign Ashoka was an autocrat. Ashoka कैसा था भाई? तो एक ऑटोक्रेट राजा था। ऑटोक्रेट क्या होता है भाई? तो ऑटोक्रेट ऐसा होता है जो सेल्फ डिपेंडेंट होता है अपने हर काम के लिए, जैसे ऑटोनॉमस कॉलेज आप सुनते हैं, ठीक है, तो जो अपने सारे डिसीजन मेकिंग के लिए इंडिपेंडेंट होता है। ऑटोक्रेट को दूसरी भाषा में हम लोग इंग्लिश टू हिंदी मीनिंग यदि आप चेक करेंगे तो इसको निरंकुश भी कहते हैं, अराजकतावादी भी कहते हैं। मतलब ये एक ऐसा शासन का सिस्टम होता है रूलिंग का, जिसमें पूरा पावर एक ही इंसान के पास होता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब देखिए इसने क्या किया, about ninth year he decided to conquer Kalinga. अब कंकर का मतलब क्या होता है, जीतना। तो उसने डिसाइड किया कि मुझे कलिंगा पर विजय प्राप्त करना है, ठीक है। तब तक प्राप्त किया नहीं था, कलिंगा पर विजय प्राप्त करने का उसने डिसीजन लिया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए हमें क्या पढ़ना है, अब हमें पढ़ना है आर के बाद पी पढ़ना है, एस पढ़ना है और क्यू पढ़ना है, बचा हुआ तीनों सेंटेंस पढ़ना है। चलिए तीनों को ज़रा एक बार हम लोग पढ़ने का प्रयास करें, फिर हम आपको समझाएंगे कि आसान तरीके से कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आर के बाद चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं P, the effect over the slaughter. Slaughter क्या होता है भाई, तो मासिव लेवल पे लोगों की बड़े पैमाने पे जो हत्या होती है इसको हम लोग कहते हैं स्लॉटर, जनसंहार, ठीक है। The effect over the slaughter on his mind was profound. Profound क्या होता है भाई, डीप, गहरा। तो इसका प्रभाव ये हुआ कि ये जो स्लॉटर हुआ था, इस स्लॉटर का प्रभाव ये हुआ कि इसका उसके दिमाग पे बहुत गहरा असर पड़ा। मतलब युद्ध हुआ कलिंगा के साथ, कलिंगा युद्ध में वो विजय हुआ होगा और उसमें जो लोगों की हत्या हुई मासिव लेवल पे, बड़े पैमाने पे, बड़े तादाद में जो जन जनसंहार हुआ, उसका उसके माइंड पे, किसके माइंड पे, अशोका के माइंड पे बहुत गहरा प्रभाव पड़ा, ठीक है। चलिए क्यू में चलते हैं। He was successful but thousands were slain in the battle. कहता है कि वह सक्सेसफुल रहा, जीता, सफल हुआ, लेकिन क्या हुआ, हजारों लोग मारे गए। स्लेन मतलब कत्लेआम। जैसे अभी आप कश्मीर फाइल्स देख रहे हैं, तो कश्मीर फाइल्स में देख रहे हैं कि आ, बड़े पैमाने पे लोगों का क्या हुआ, स्लेन हुआ, ठीक है। कश्मीर में चाहे वो हिंदू रहे हों या मुस्लिम रहे हों, ठीक है। तो स्लेन, स्लेन क्या है भाई, कत्लेआम। बड़े पैमाने पे हजारों के तादाद में क्या हुआ, कत्लेआम हुआ। कहाँ पे, बैटल में, युद्ध में, युद्ध में हजारों के तादाद में बड़ी संख्या में लोग मारे गए। अब देखिए पहले स्लेन हुआ तो पहले ये कत्लेआम होगा, चूंकि ये स्लेन कैसा हुआ, मासिव लेवल पे हुआ, बहुत बड़े पैमाने पे हुआ, इसलिए इसको कहा गया स्लॉटर। और इसी स्लॉटर का प्रभाव किसके दिमाग पे पड़ा, राजा के दिमाग पे, राजा अशोक के दिमाग पे बहुत बड़ा गहरा प्रभाव पड़ा, ठीक है। अब आगे देखें, यहाँ पे जरा इसको भी पढ़ लिया जाए। This caused a sudden change in his heart. और इसके कारण क्या हुआ, तो उसके दिल में, उसके दिल में, हार्ट में एक सडन चेंज देखने को मिला। तो पहले प्रभाव हुआ होगा ना, सबसे पहले तो कलिंगा के साथ वॉर हुआ होगा। अब थोड़ा सा बोर्ड को हम क्लीन कर लें, क्लीन करके अब आपको हम फिर से समझाते चले। देखिए ये बेसिक तरीका है ऐसे बच्चों के लिए जिनके इंग्लिश ठीक ठाक है, इंग्लिश अच्छी है, एवरेज लेवल की है या एवरेज लेवल से ऊपर की है, वो लोग ऐसे ही बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ भाई, तो कलिंगा को जीतने का डिसीजन लिया गया, फिर लड़ाई हुई होगी, लड़ाई में क्या हुआ, सक्सेसफुल हुआ, सक्सेसफुल होने का कुछ प्रभाव हुआ। तो अर्थात कहने का मतलब ये है कि आर तो हमारा सेकंड था, क्योंकि चारों ऑप्शन are से ही शुरू हो रहे हैं, तो आर में तो कोई डाउट ही नहीं है। अब आर के बाद हमें किसको रखना होगा, क्यू को रखना होगा। तो आर के बाद देखिए क्यू वाला कोई ऑप्शन है, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन है, दो दो ऑप्शन क्यू से हैं, ठीक है। आर के बाद दो दो ऑप्शन क्यू से हैं। अब इसके बाद क्या होगा, तो पी होगा, तो ये रहा हमारा आर क्यू पी।
R Q P. आगे कुछ हमें सोचने की ज़रूरत ही नहीं है और इस सिक्स से हमें रिलेट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं होती, तो इससे हमें रिलेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से चलते हैं आगे, नेक्स्ट पेज में चलते हैं हम लोग कुछ नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आइए, यहाँ देखिए, यहाँ भी देखिए आपको बड़े-बड़े सेंटेंसेस दिखाई दे रहे हैं, एकदम डरावना टाइप का भयभीत करने वाला आपको सेंटेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब इसमें ज़रा ऑप्शन को आप देखिए, ऑप्शन कैसे देखते हैं, ऑप्शन को कैसे हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ देखिए ये बी से शुरू हो रहा है, ये डी से शुरू हो रहा है, ये भी डी से, ये सी से, मतलब ए ऑप्शन में नहीं है। ऐसा कोई भी चारों में से कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिसमें सेंटेंस की शुरुआत ए से हो रही हो, तो हमें ए को पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं होती, कैंसिल। अब हम सीधा पढ़ेंगे बी को, पढ़ेंगे सी को, पढ़ेंगे डी को। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए इसको बनाने के लिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। क्या करना होता है भाई इसके लिए, तो इसके लिए देखिए अब हम आपको थोड़ा सा बोर्ड का यूज़ करके दिखाते हैं। इसको कहते हैं क्रोनोलॉजी। क्या कहते हैं? क्रोनोलॉजी। क्रोनो का मीनिंग क्या होता है भाई? ये देखिए chrono, C H R O N O, chrono. Chrono का मीनिंग क्या होता है भाई? तो ये एक रूट वर्ड है। क्रोनो का मीनिंग होता है टाइम। क्या होता है? टाइम माने समय। कहने का मतलब ये है कि यदि एक से ज़्यादा घटना एक साथ दी गई हो, एक से ज़्यादा स्टेटमेंट, एक से ज़्यादा घटना एक साथ आई हो, तो इनका सीक्वेंस हम लोग कैसे रखते हैं? तो सबसे पहले रखते हैं हम लोग पास्ट को, फिर उसके बाद रखते हैं प्रेजेंट को, किसको? प्रेजेंट को, और फिर उसके बाद किसको रखते हैं? उसके बाद रखते हैं हम लोग फ्यूचर को। यदि एक से ज़्यादा टेंस आपको एक साथ दिखाई दे तो उसका सीक्वेंस ऐसा होगा। किसी भी एक ही टेंस में दिया हुआ हो तो उसमें जो सबसे पहले घटना घटी उसको रखेंगे, उसके बाद वाले टाइम को उसके बाद रखेंगे। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ठीक है, 1947, और उसके बाद 1951, 1961, और इसी प्रकार से 2000, 2008, 2022। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से इसको असेंडिंग ऑर्डर ऑफ टाइम में हम लोग अरेंज करते हैं। इसी को कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। बात समझ में आई? अब जरा आप इस क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, इस क्वेश्चन में जरा आप ध्यान से देखिए आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या-क्या यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सबसे पहले यहाँ देखिए ये आपको 1951 दिखाई दिया, ये देखिए 1950, 1951 दिखाई दिया। यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? 55 दिखाई दे रहा है। और फिर इसके बाद देखिए यहाँ क्या दिखाई दे रहा है? 2008 दिखाई दे रहा है। ये देखिए 1991 दिखाई दे रहा है। अब जरा सोचिए इसमें सेंटेंस को हम पढ़ेंगे नहीं। यदि एक से ज़्यादा सेंटेंसेस आपको गिवन है और सब के सब में यदि कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो तो आप सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ उसके टाइम को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज कर दीजिए, आपका रीअरेंजमेंट कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए इसमें हम लोगों को इतने बड़े बड़े सेंटेंसेस, ये नेपाल से लेके ये तीन लाइन का सेंटेंस, इतना बड़ा बड़ा सेंटेंस, ये चार लाइन का सेंटेंस, इतना बड़ा बड़ा सेंटेंस पढ़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। और देखिए दरअसल होता क्या है कि हम में से बहुत सारे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक होती है, ऐसे बड़े बड़े सेंटेंसेस को देख के बच्चा नर्वस हो जाता है। बच्चा नर्वस हो जाएगा, या तो क्वेश्चन टच ही नहीं करेगा, इसको पढ़ेगा ही नहीं, छोड़ देगा, सीधा स्किप कर देगा। पढ़ेगा तो उसको ठीक से नहीं समझ में आएगा तो फिर कुछ गलती कर देगा। ठीक है, तो हमने आपको पहले ही बता रखा है कि इसमें कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑप्शन किससे शुरू है, इनसे। ठीक है, और इसमें तो ऑप्शन को पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं होती है, सिंपल सी बात है, आप क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इसको अरेंज कर दीजिए। तो देखिए उन्नीस सौ पचास इक्यावन के बाद किस सेंटेंस में की गई है, इसमें। ठीक है, इससे पहले किसी में है नहीं है, इससे पहले का कोई टाइम इंडिकेटिंग वर्ड किसी भी दूसरे सेंटेंस में नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि ये हो गया हमारा पहला। अब देखिए डी से शुरू होगा हमारा, तो यहाँ देखिए डी ए है, ये डी बी है। अब हमें और कुछ ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, उन्नीस सौ पचास इक्यावन के बाद का टाइम ढूंढिए, तो उसके बाद का अगला टाइम कौन सा है, पचपन, मतलब दूसरे नंबर पे क्या आएगा, ये आएगा। अब इसको यदि हम लोग पूरी तरीके से रीअरेंज करना चाहें तो फिर क्या आएगा, तीसरे नंबर पे उन्नीस सौ इक्यानवे आएगा, चौथे नंबर पे क्या आएगा, दो हज़ार आठ आ जाएगा। तो इतना आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं होती है। यदि कोई भी दो ऑप्शन एक ही लेटर से स्टार्ट हो रहा हो, जैसे यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों डी से स्टार्ट हो रहा है, आप डी के बाद सिंपली चेक कीजिए, डी के बाद ए आएगा या डी के बाद बी आएगा। ठीक है, डी के बाद ए आएगा या डी के बाद बी आएगा, जो आएगा बस उसको क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए, छोड़ दीजिए, उसके बाद आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल हमारा आंसर क्या बना, डी के बाद क्या रखना था हमें, ए रखना था, तो डी के बाद ए वाला एक ही ऑप्शन है, डी ए वाला कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ठीक है, पहला सेंटेंस होगा डी से और डी के तुरंत बाद क्या आएगा, ए आएगा। ठीक है, इसलिए हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। कितना आसान होता है ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को यूज़ करके, ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को यूज़ करके बड़े-बड़े क्वेश्चन को बनाना। ठीक है, तो कुछ इसी तरीके से और भी ढेर सारे क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। अब आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट देखें जरा, इसका मिजाज देखें हम लोग क्या है भाई। सबसे पहले आप ऑप्शन रीड कीजिए, देखिए P Q S, P Q S मतलब इसमें आर का तो कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है, तो आर को हमें पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। अब इनके अलावा कुछ और बातें हैं जो हम लोगों को सीखना चाहिए। इसमें भी देखिए फर्स्ट सेंटेंस गिवन है और सिक्स्थ सेंटेंस गिवन है, फर्स्ट गिवन है और सिक्स्थ गिवन है। ठीक है, तो सबसे पहले फर्स्ट को पढ़िए, our life is full of ups and down. हम लोगों का जो जीवन है उतार चढ़ाव से भरा हुआ है। ठीक है, बात सही है, उतार चढ़ाव से भरा हुआ है। आर हमें, आर को हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं, हम आर को पढ़ेंगे नहीं। अब हम क्या पढ़ेंगे भाई, तो यहाँ पढ़ेंगे एस को, पी को और क्यू को। ठीक है, अब आ जाइए इसके बाद, they too had problems in their life. अच्छा, मतलब किसी के बारे में बताया गया कि कोई है जिसके लाइफ में भी प्रॉब्लम होता है, ठीक है। The lives of great man, अब ये देखिए बड़े लोगों की बात की गई, महान लोगों की बात की गई कि ये क्या करता है, हम लोगों को इंस्पायर करता है। तो हम लोगों को इंस्पायर होने की ज़रूरत, मोटिवेशन की ज़रूरत कब होती है? जब अपना मनोबल गिरता है, ठीक है, जब अपना मोरल डाउन होता है तो हम लोगों को या कहीं से फेलियर मिलता है, असफलता मिलती है, प्रॉब्लम में हम लोग फंस जाते हैं और उससे हम लोग निपटारा नहीं कर पाते हैं, तो कठिनाई फील करते हैं, तो ऐसे समय में हम लोगों को बड़े लोगों की याद आती है, ठीक है, ईश्वर की याद आती है, भगवान मुझे बचा लो। कोई आएगा वो आपको इंस्पायर करेगा किसी दूसरे बड़े व्यक्ति का, ग्रेट पर्सनालिटीज़ का, ग्रेट पर्सन्स का एग्जाम्पल देते हुए, ये देखिए शिवाजी ने ऐसा किया था, गांधी जी ने ऐसा किया था, वगैरह वगैरह, ठीक है। अब ज़रा क्यों बचा हुआ था इसको भी हम लोग देखें। व्हेन वी फेस फेलियर, जब हम लोगों को असफलता मिलती है, भाई जाहिर सी बात है कि सबसे पहले लाइफ में अप एंड डाउन आती है, ठीक है, आती है। अप एंड डाउन का एक पार्ट क्या है कि फेलियर मिलेगा। वी आर ऑफन डिसहार्टेंड, तो हम लोग क्या हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। जब दुखी हो जाएंगे उसके बाद हम लोग काम करेंगे, इंस्पायर होने का, मोटिवेट होने का। अब ज़रा देखिए तो वन के बाद दूसरा सेंटेंस हमारा क्या बनेगा, क्यू बनेगा। और आप यहाँ ज़रा ऑप्शन को रीड कीजिए, क्यू वाला एक ही ऑप्शन है, तो इसके आगे हमें दिमाग लगाने की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं है। उसके आगे क्या लिखा है हमें इससे कोई मतलब नहीं है। क्यू वाला एक ही ऑप्शन है तो सीधा उसको क्लिक कीजिए, आप आगे बढ़ जाइए, ठीक है। चलते हैं अब हम लोग इस तरीके से कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। अब अगले नए क्वेश्चन में देखिए, यहाँ आपको जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है इसमें हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है भाई, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि चार सेंटेंसेस आपको गिवन है, PQRS पैटर्न में गिवन है, ठीक है। अब जरा इस सेंटेंस को हम लोग देखें, इस क्वेश्चन को हम लोग देखें कि कैसे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको सीखने के लिए फिर हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ। यहाँ पे हम आपको कुछ और चीज़ें सिखाते चले। देखिए कुछ और चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, तो सेंटेंस जो है, जो हमारा पहला सेंटेंस होगा, जब हमें A B C D pattern given होगा, इसका यूज़ हम लोग तब करेंगे जब A B C D pattern given होगा या PQRS पैटर्न हम लोगों को गिवन होगा। तो हमें ये ध्यान में रखना है कि सेंटेंस का जो पहला जो सेंटेंस होगा, जो फर्स्ट सेंटेंस होगा, कौन सा सेंटेंस होगा, जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस होगा, हमारा जो फर्स्ट सेंटेंस होगा, फर्स्ट सेंटेंस हमारा किसी कनेक्टर से शुरू नहीं होना चाहिए। फर्स्ट सेंटेंस किससे शुरू नहीं होना चाहिए, किसी कनेक्टर से शुरू नहीं होना चाहिए। अब ये कनेक्टर क्या है भाई, कनेक्टर क्या है भाई, अब ये कनेक्टर क्या होता है, आइए इसको भी हम आपको सिखाते चले। कनेक्टर क्या होता है। कंजक्शन से शुरू नहीं होना चाहिए, कनेक्टर से शुरू नहीं होना चाहिए। तो कंजक्शन तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अब कंजक्शन क्या होता है, कनेक्टर क्या होता है, इसको आप थोड़ा ठीक से समझिए। जैसे ध्यान दीजिए, ये बी यू टी बट, आमतौर पे हम लोग इसका मीनिंग समझते हैं, बट का मीनिंग क्या होता है, लेकिन। इसका प्रयोग हम लोग कब करते हैं, तो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट या अपोजिट नेचर के बातों को बताने के लिए। जैसे वो बहुत गरीब है लेकिन बहुत खर्चीला है, अपोजिट बातें हो गई। वो बहुत बीमार है लेकिन बहुत खुश रहता है, भाई बीमार है तो कैसे खुश रहेगा, ठीक है, लेकिन ऐसा होता है कभी-कभी, ऐसा देखने को हम लोगों को मिलता है। तो ऐसी बात को बताने के लिए बट का यूज़ करते हैं। बट का हिंदी मीनिंग जब होता है लेकिन, क्या मीनिंग होता है इसका, इसका हिंदी मीनिंग जब होता है लेकिन, तो यही काम करता है कंजक्शन का। किसका काम करता है ये, ये काम करता है कंजक्शन का। लेकिन बट का दूसरा मीनिंग भी होता है। बट का दूसरा मीनिंग होता है के सिवाय, के अतिरिक्त, के सिवाय, के सिवाय, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, को छोड़कर, ये इसका मीनिंग होता है। जब बट का मीनिंग ये निकलता है तो यही काम करता है प्रीपोजिशन का। किसका काम करता है, यही काम करता है प्रीपोजिशन का। बात समझ में आई? तो बट को हम लोग क्या कहते हैं, कनेक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं, कनेक्टर कहते हैं। कुछ और कनेक्टर को हम लोग सीखें। कुछ और कनेक्टर जैसे नेवरदिलेस, ये देखिए नेवर हो गया, इसमें लगा दिए दी और इसमें लगा दिए लेस, ये हो गया नेवरदिलेस। इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगा notwithstanding however, however, notwithstanding, notwithstanding. ये सब सेंटेंसेस को कनेक्ट करने का काम करते हैं, जोड़ने का काम करते हैं। अब डेफिनेशन की यदि हम बात करें कि कनेक्टर का डेफिनेशन क्या होता है, कनेक्टर में कंजक्शन में दोनों में क्या डिफरेंस होता है, यदि हम लोग इसकी बात करें तो इसके बारे में हम आपको बताते चलें कि ऐसा कोई भी वर्ड, ऐसा कोई भी वर्ड, ऐसा कोई भी शब्द जो मूल रूप से कंजक्शन नहीं है लेकिन फिर भी वो यदि कभी भी किसी भी प्रकार से कंजक्शन का रोल प्ले करता है, दो सेंटेंसेस को या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करता है, तो उसको हम लोग कहते हैं कनेक्टर। क्या कहते हैं? कनेक्टर कहते हैं। बात समझ में आ रही है? ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो एडवर्ब भी हैं, प्रेपोजिशन भी हैं, कंजक्शन भी हैं, एडजेक्टिव भी हैं। बात समझ में आ रही है? तो कभी वो काम करता है प्रेपोजिशन का, कभी वो काम करता है कंजक्शन का। जब वही कंजक्शन का काम करते हैं उसी को हम लोग कहते हैं कनेक्टर। क्या कहते हैं? कनेक्टर। कनेक्टर मतलब जोड़ने वाला, कनेक्ट करना मतलब क्या होता है? जोड़ना। ठीक है, बात समझ में आई? तो समझने की बात ये थी कि ऐसा कोई भी वर्ड यदि किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में लगा हुआ हो तो इससे शुरू होने वाला सेंटेंस हमारे रीअरेंजमेंट का फर्स्ट सेंटेंस नहीं होता है।
ऐसे किसी भी कनेक्टर से शुरू होने वाला या pair of conjunction, pair of conjunction ये हम आपको समझाते चले, ये आपको तुरंत समझ में आता है। ये देखिए, आइदर के साथ क्या लगाते हैं और नाइदर के साथ क्या लगाते हैं, नॉर। दो ऑल्दो के साथ क्या लगाते हैं, येट लगाते हैं। बात समझ में आ रही है। लेस्ट के साथ क्या लगाते हैं, शुड लगाते हैं। क्लियर। नॉट ओनली के साथ क्या लगाते हैं, बट ऑल्सो लगाते हैं। बात समझ में आ रही है। रैदर के साथ क्या लगाते हैं, देन लगाते हैं। ये सब पेयर ऑफ कंजक्शन है जो हम लोग पढ़े थे कंजक्शन चैप्टर में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो समझाने का, कहने का मतलब मेरा ये है कि यदि कोई भी सेंटेंस आइदर से शुरू हो, यदि कोई भी सेंटेंस नॉर से शुरू हो जाए, तो इससे नॉर से यदि कोई सेंटेंस शुरू होता है तो ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। आइदर से शुरू हो रहा है ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। इनमें से किसी से शुरू हो रहा है ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। तो ऐसे किसी भी कनेक्टर से या कंजक्शन से यदि हमारा फर्स्ट सेंटेंस शुरू होता है तो वो सेंटेंस हमारे रीअरेंजमेंट का फर्स्ट सेंटेंस नहीं होगा। बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आपको आगे लेकर चलते हैं और यहाँ पे हम लोग कुछ यूज़ करना सीखते हैं। अब देखिए यहाँ पे देखिए, एट द सेम टाइम मतलब ठीक उसी समय, ठीक उसी समय मतलब पहले कोई घटना हो रही होगी, ठीक है, और एक घटना चल रही होगी, उसी समय ये दूसरी घटना बताई जा रही है। तो ये देखिए ये हो गया, तो ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं होगा। अब जरा इसके ऑप्शन का खेल हम लोग देखें, हमने आपको ऑप्शन के बारे में भी बता रखा है, इसलिए ऑप्शन को ज़रूर से हम लोग देखेंगे। इस सेंटेंस में देखिए इसके जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं इसमें पी मेंशन नहीं है, तो पी हम पढ़ेंगे नहीं, जाइए पी कैंसिल हो गया, मतलब तय है कि पी हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं है, आर हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं है। ठीक है, अब देखिए सम ऑफ इट्स इफेक्ट, किसी चीज़ के प्रभाव के बारे में बता रहा है, तो प्रभाव किसका है, ये हमारा पहला सेंटेंस नहीं होगा। पहले उस व्यक्ति की, उस वस्तु की, उस घटना की चर्चा करनी होगी जिसके प्रभाव के बारे में इस सेंटेंस में बताया गया। अब ये किसका प्रभाव है भाई, तो अब हमारे पास एक ही सेंटेंस बचा है एस। इसमें जरा आ जाइए, the impact of economic reform, economic reform का प्रभाव। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म क्या है, ये नाउन है, ये घटना है और इसका प्रभाव। बात समझ में आ रही है। तो पहला सेंटेंस हमारा किससे शुरू हो जाएगा, एस से, एस से शुरू होगा और एस के बाद हम किसको रखेंगे, तो एस के बाद रखेंगे हम क्यू को। किसको रखेंगे, एस के बाद क्यू को। देखिए एस के बाद क्यू वाला कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। कितना आसान है सेंटेंसेस को रीअरेंज करना, विशेष रूप से SSC एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, चलिए अब इसके बाद फिर यहाँ से हम आपको आगे लेकर चलते हैं और फिर से कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ हम आपको लेकर चलते हैं। यहाँ पे देखें ये सुपरस्टिशन, ये देखिए ये सुपरस्टिशन, सुपरस्टिशन क्या होता है भाई? अंधविश्वास, अंधविश्वास जैसे जादू टोना वाला जो बात है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको कहते हैं सुपरस्टिशन, ठीक है। अब सुपरस्टिशन से हम लोग बाहर निकलते हैं, पढ़ लिख गए, थोड़ा सा बाहर चलते हैं, आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन बनाना शुरू करें। सबसे पहले ऑप्शन को देखें, ये देखिए पी, यहाँ पे क्यू और यहाँ पे एस, मतलब आर से हमें कोई मतलब नहीं है, आर क्लियर हो गया कि ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं होना है तो हम उसको पढ़ेंगे ही नहीं। अब देखिए दिस, दिस ये क्या है, प्रोनाउन है। ये देखिए ये किससे शुरू हो रहा है, नॉर से, तो नॉर से होगा, ये भी मेरा पहला सेंटेंस नहीं है। अब जाहिर सी बात है कि हमारा पहला सेंटेंस क्या होना चाहिए, तो फर्स्ट होना चाहिए। तो पहला सेंटेंस क्या हो जाएगा, ये पी वाला, पहला सेंटेंस क्या हो जाएगा, पी वाला। अब देखिए पी वाला एक ही ऑप्शन है, इसके आगे हमें कुछ देखने की, जानने की, समझने की ज़रूरत ही नहीं है। हम सीधा पी वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे और अगले क्वेश्चन की तरफ स्विच कर जाएंगे। पी वाला यदि दूसरा ऑप्शन गिवन होता तब हम लोग उसको पढ़ते, समझते और उसको ट्राई करते कि क्या ये वाला होगा या पी का सेकंड वाला होगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को यहाँ क्या देखने को मिल रहा है। सबसे पहले हम ऑप्शन की बात करते हैं, तो ऑप्शन हमारा देखिए पी क्यू आर एस, मतलब चारों ऑप्शन दिया हुआ है। अब सबसे पहले यहाँ पे हम आ जाएं, ये देखिए नो डाउट निसंदेह, मतलब कोई बात बताया जा रहा है, एक बात के बाद कोई दूसरी घटना बताई जा रही होगी, उसके लिए इसका यूज़ करेंगे, तो ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता, ठीक है। यहाँ देखिए the use of polite words, ये देखिए ये सब क्या है, पोलाइट वर्ड्स हैं, ठीक है। Healthy impact minds of other, ठीक है। बेग पार्डन, ये सब क्या है, पोलाइट वर्ड्स हैं जो दूसरे को सुकून देता है। Impact on minds of other, ये दूसरे के दिमाग पे क्या करता है, प्रभाव डालता है। तो मतलब इसके पहले कोई ना कोई बात बताई गई होगी, क्योंकि सॉरी आप कब बोलिएगा, जब कोई ना कोई घटना को आप गलत अंजाम दीजिएगा, कुछ गलती आपसे हो जाएगी तभी आप ऐसा काम करेंगे। अब चलिए biographies of great man can also help us in learning good manners. यहाँ देखिए गुड मैनर की चर्चा की गई, यहाँ भी देखिए गुड मैनर की चर्चा की गई, ठीक है। अब देखिए दोनों में कॉमन क्या हो गया, गुड मैनर हो गया। अब इसके आधार पे भी आप आंसर कर सकते हैं, आप बता सकते हैं कि यही दोनों आसपास होना चाहिए या ये दोनों साथ में होना चाहिए। अब देखिए इसमें सबसे पहले कर्टेसी एंड पोलाइटनेस, ये कर्टेसी क्या है भाई, तो जो शिष्ट व्यवहार होता है, पोलाइटनेस, सिंपैथी, सभ्य व्यवहार, ठीक है, आचरण, कर्टेसी एंड पोलाइटनेस, ये दोनों साथ में यूज़ किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ भी आपको ग्रामर देखने को मिलता है, जैसा कि हमने आपको पहले से बता रखा है, ठीक है। क्लोज टेस्ट के सेक्शन में भी हमने आपको बताया था। ये देखिए कर्टेसी एंड ये पोलाइटनेस दोनों किससे जुड़ा हुआ है, एंड से, ये दोनों अलग अलग नाउन है और इनके साथ वर्ब कैसा यूज़ किया गया, सिंगुलर, अर्थात ये दोनों एक ही बात को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, जैसे सच्चाई और ईमानदारी, ठीक है।
जैसे carriage and horse, horse and carriage वगैरह वगैरह, ब्रेड एंड बटर, ये सब हम लोग पढ़े थे सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट, ये उसी टाइप के वर्ड हैं, ठीक है। The key to good manners, ये गुड मैनर्स का क्या है, तो गुड मैनर का ये क्या है, की है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ठीक है। और उसके बाद दूसरे नंबर पे हम कहेंगे कि बायोग्राफी पढ़ते हैं या ये सब वो सब पढ़ते हैं, तो ये हमारा कहाँ चला जाएगा, सेकंड नंबर। तो सबसे पहले हमें ऑप्शन चाहिए क्यू वाला। देखिए क्यू से एक ही ऑप्शन शुरू हो रहा है, तो उसके बाद पी आएगा, आर आएगा, एस आएगा, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, कहीं कोई दूसरा हमें मतलब नहीं है। नेक्स्ट आगे के क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में हम आपको लेकर चलते हैं। ये देखिए, ये अभी करंट के पैटर्न का 2020 का ये क्वेश्चन है। 2020 का ये जो क्वेश्चन पूछा गया, देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करना भी काफ़ी आसान है, आप ज़रा ध्यान से देखिए। यहाँ पे the man who, मतलब वो व्यक्ति जो, मतलब वो व्यक्ति जो, मतलब इसके पहले कुछ आना चाहिए कि एक व्यक्ति या यहाँ पे ऐसी कोई घटना हो गई, उसमें कुछ लोग पकड़े गए, ठीक है, तो फिर हम उसके बाद चर्चा करेंगे कि ठीक है जो पकड़े गए तो उसमें से वो व्यक्ति जो ऐसा कपड़ा पहना हुआ था, मेरा भाई था, मेरा दोस्त था, तो इसके पहले कोई ना कोई सेंटेंस आना चाहिए, ठीक है। मतलब ये हमारा पहला सेंटेंस नहीं होगा। आप इसके भी ऑप्शन को देख सकते हैं, ये देखिए ऑप्शन, दो ऑप्शन डी से शुरू हो रहा है, एक सी से और एक बी से, मतलब ये तो फर्स्ट सेंटेंस होना ही नहीं, इसको पढ़ना ही बेकार हो गया, ठीक है। यही फ़ायदा है ऑप्शन को देखने से। अब इसके आगे चलिए, यहाँ पे देखिए आई लगा हुआ है, यहाँ भी देखिए आई लगा हुआ है, यहाँ देखिए ही लगा हुआ है। तो यदि एक से ज़्यादा सेंटेंसेस में एक ही प्रोनाउन यूज़ हो या एक से ज़्यादा सेंटेंसेस में एक से ज़्यादा प्रोनाउन यूज़ किया गया हो, तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग प्रेफर करते हैं फर्स्ट पर्सन को। किसको प्रेफर करते हैं? फर्स्ट पर्सन, उसके बाद सेकंड पर्सन, फिर आते हैं थर्ड पर्सन पे। क्लियर? चलिए, तो अब जाहिर सी बात है कि ये मेरा पहला सेंटेंस नहीं होगा, कैंसिल हो गया। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक हमारा पहला बनेगा। सबसे पहले यहाँ देखिए अ चाइल्ड, बच्चा था भाई और उम्र में कैसा था, छोटा था। उसके बाद अचानक से वो, यहाँ देखिए इस सेंटेंस को अगर हम लोग रखते हैं, इसके बाद डी के बाद अगर हम लोग सी को रखेंगे तो अबाउट फोर्टी ईयर्स, चालीस साल का जो बच्चा चाइल्ड था, छोटा था उम्र में, वो अचानक से चालीस साल का कैसे हो जाएगा? ये कोई फिल्म तो है नहीं कि अमिताभ बच्चन ट्रेन से कूद गए और अचानक से डॉन बन के आ गए, ठीक है, ऐसा फिल्मों में होता है। तो हमें ऐसा काम नहीं करना होता है। अब ये क्लियर है कि हमारा पहला आंसर बनेगा डी। अब डी के बाद सी तो नहीं बनेगा, इसलिए ये कैंसिल हो गया, और डी के बाद अब एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर ए। तो बिना पढ़े हुए भी हम बी को, सी को पढ़ के भी इसको एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बाय यूजिंग ऑप्शन। ऑप्शन का यूज आपको ज़रूर करना है SSC के रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के दौरान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये देखिए इसमें क्या क्या आपको दिया हुआ है, ए बी सी डी चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, तो चारों में से कोई भी हमारा पहला हो सकता है। अब कैसे हम लोग इसको रिजेक्ट करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ देखिए बट, सॉरी, ये देखिए बट, तो ये बट, बट क्या था, कंजक्शन या कनेक्टर कहें हम लोग इसको। तो ये हमारा पहला सेंटेंस तो हो नहीं सकता। अब आ जाइए इसके बाद आप पढ़िए, the merchant was scared to death, मतलब जो मर्चेंट था वो मरने से डर गया, ठीक है। द रॉबर डिमांडेड, अब यहाँ देखिए रॉबर आपको दिखाई दे रहा है, और किसी सेंटेंस में देखिए ये रॉबर दिखाई दिया, ये रॉबर दिखाई दिया, तीन जगह रॉबर दिखाई दिया। अब ये बी वाला सेंटेंस पहले कैंसिल हो गया। अब क्लियर है कि ये सेंटेंस या तो पहला होगा या तो ये होगा पहला। अब जरा सी को पढ़िए, a merchant was confronted by highway robbers, मतलब एक जो मर्चेंट था, एक जो व्यापारी था, उसका सामना किससे हुआ, हाईबर पे, सॉरी हाईवे पे काम करने वाले रॉबर्स का। होता है ना सड़कों पे कुछ लोग रहते हैं रात में लूटने पाटने का काम करने के लिए, ठीक है, रॉबरी करने के लिए, लूट मार करने के लिए। कोई आ रहा हो गाड़ी से अकेले में, कुछ माल पानी हो उसके पास, ब्रीफकेस हो, छीन लो भाई, <clears throat> ठीक है। तो ये तो कंफर्म हो गया कि सी होगा हमारा पहला सेंटेंस, तो सी वाला एक ही ऑप्शन है, इसलिए हम सीधा आंसर कर देंगे सी को, आगे हमें सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। नेक्स्ट, और आप इसको हल्के मत लेना, जितने भी क्वेश्चन हम आपको यहाँ पे करवा रहे हैं ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर 2020 में पूछे गए CHSL के क्वेश्चन नहीं है, बल्कि सब के सब सी जी, सब के सब CGL के ही क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आते हैं हम लोग। अब इस क्वेश्चन को जरा देखिए, इसके भी ऑप्शन को पहले हम लोग रीड कर ले। देखिए दो ऑप्शन है ए से और दो ऑप्शन है बी से, दो ऑप्शन है ए से और दो ऑप्शन है बी से, मतलब इसमें सी पढ़ना नहीं है, डी पढ़ना नहीं है, इन्हीं दोनों में से कोई एक हमें पहला चूज करना होगा। आइए सबसे पहले हम लोग डिसाइड करें। One day the tailor and his wife discovered that their son was not in the house. एक दिन टेलर और उसकी जो वाइफ थे उसको पता चला, उसने देखा कि उसका जो बेटा है वो घर में नहीं। The father went to the road side and shouted John. उसके जो पापा थे, पापा गए बाहर और पापा ने जॉन जॉन करके चिल्लाया, ठीक है। तो अब ये सब छोड़ दीजिए। सबसे पहले रोड साइड पे जाएंगे आप, बच्चे को ढूंढेंगे कब, जब बच्चा घर में नहीं होगा तब। तो पहला सेंटेंस क्या हो गया, ए। तो अब ए के बाद दूसरा क्या आएगा, पहले पापा चिल्लाए, ठीक है। They looked in the garden and did not find him there, मतलब अब देखिए ए के बाद बी आएगा या ए के बाद डी आएगा, हमें ये डिसाइड करना है। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ पे दे का यूज़ किया गया, यहाँ पे देखिए ये टेलर थे और उसकी वाइफ थे, मतलब ये दोनों थे, इन दोनों के लिए दे का यूज़ किया गया प्लूरल। तो ये हो गया हमारा पहला सेंटेंस। अब ये हो जाएगा मेरा दूसरा सेंटेंस, ठीक है। और उसके बाद जब गार्डन में नहीं मिला तब उसके पापा, मतलब जो टेलर था उसके लिए यूज़ किया गया, टेलर पापा था, ठीक है, और टेलर की जो वाइफ थी वो मम्मी थी। तो टेलर साहब बाहर निकले और जॉन जॉन करके चिल्लाए और कोई आंसर नहीं मिला, ठीक है। तो पहला ए हो गया, दूसरा क्या हो गया हमारा डी हो गया। तो ए डी वाला ऑप्शन उठाइए, आंसर आप कर दीजिए, आगे बढ़ते रहिए।
नेक्स्ट, अब यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन को हम लोग ज़रा सॉल्व करें। इस क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को क्या करना है। द टेस्ट प्रोसीजर, टेस्ट का जो प्रोसीजर है वो कितने बजे शुरू होता है? दस बजे। इन द पहले इसका ऑप्शन हम लोग ज़रा देखें भाई, तो ये ऑप्शन है हमारा option number C A D, C A D, C A D मतलब बी नहीं पढ़ना है। और ऐसे भी देखिए बी किसे शुरू हो रहा है? वेन से, तो ये हमारा पहला सेंटेंस है, ऐसे भी नहीं होना है, ठीक है। अब यहाँ देखिए रिमेंबर दैट मतलब याद रखो। याद कब रखेंगे? जब कोई बात बताई जाएगी कि भाई ये काम इस टाइम में होता है, ऐसे होता है, ठीक है। तो डी हमारा पहला अब नहीं बनेगा, डी कैंसिल हो गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे, ए और सी। आ जाइए ए और सी को पढ़ें। यू आर देयर फॉर, इसलिए तुम्हें समय से पहुंचने की ज़रूरत है। तो समय से कब पहुंचेंगे भाई? जब आप हमको उसका टाइम बताइएगा तभी तो। तो अब आते हैं जरा ऑप्शन नंबर ए की तरफ। The test procedure starts at ten A M in the test centre. यहाँ देखिए टेस्ट सेंटर भी आपको दिखाई दे रहा है, ये टेस्ट बोर्ड आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, टेस्ट बोर्ड यहाँ दिखाई दे रहा है, टेस्ट सेंटर यहाँ भी आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया कि जो टेस्ट का प्रोसेस है वो कितने बजे शुरू होता है? दस बजे। इसलिए आपको कब पहुँचना चाहिए? तो आपको पहुँचना चाहिए साढ़े नौ बजे, आधा घंटा पहले या समय से थोड़ा पहले आपको पहुँच जाना चाहिए। और फिर उसको याद दिलाते हुए कहा जा रहा है कि if you report after ten M will you will not be admitted. आप दस बजे के बाद अगर जाएंगे तो आपको इंटरटेन नहीं किया जाएगा, आपको एडमिट नहीं किया जाएगा, मतलब आपका टेस्ट नहीं होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो घटना किससे शुरू हो रही है? इससे। तो ये हो गया हमारा पहला सेंटेंस ए वाला। देखिए एक ही सेंटेंस है ए वाला, सीधा इसको क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे देखिए ए बी सी डी चारों ऑप्शन दिए गए हैं। अब चारों ऑप्शन जब हम लोगों को दे दिए गए हैं तो यहाँ पे देखिए एज कंजक्शन, एज मतलब चूंकि, क्योंकि, ये देखिए इट प्रोनाउन, ये हिज स्कूल उसका स्कूल, ये देखिए रंजी। अब सीधा रंजी वाला ऑप्शन नंबर डी उठाइए, डी से एक ही ऑप्शन शुरू हो रहा है। क्यों ऐसा हम कर रहे हैं? क्योंकि ये नाउन है। इसी रंजी व्यक्ति के लिए यहाँ पे ही का यूज़ किया गया, ठीक है। इसी के लिए यहाँ पे हिज स्कूल का यूज़ किया गया। तो सबसे पहले नाउन को रखते हैं। अब ये भी हम लोगों को सीखने की ज़रूरत है। देखिए इसमें हम लोगों को क्या सीखना है, तो इसमें हम लोगों को ये सीखना है कि यदि अलग-अलग सेंटेंसेस में हम लोगों को ये जो चार ऑप्शन करके सेंटेंसेस गिवन है, ए बी सी डी करके चार सेंटेंसेस हमें गिवन है, यदि किसी भी एक सेंटेंस में यहाँ पे नाउन का यूज़ किया गया और किसी भी दूसरे सेंटेंस में प्रोनाउन का यूज़ किया गया, चाहे यहाँ पे लिखा गया हो या ये यहाँ पे लिखा गया हो, ठीक है, किसी भी दूसरे सेंटेंस में यदि प्रोनाउन का यूज़ किया गया तो हम लोग पहले नंबर पे रखते हैं नाउन को, दूसरे नंबर पे रखते हैं प्रोनाउन को, पहले नंबर पे रखते हैं नाउन को, दूसरे नंबर पे रखते हैं प्रोनाउन को, ठीक है। तो अब इसमें हम लोगों को ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, चूँकि एक ही सेंटेंस है ये जिसमें नाउन का यूज़ किया गया है और ऑप्शन नंबर डी से एक ही ऑप्शन शुरू हो रहा है, डी से एक ही ऑप्शन हम लोगों को गिवन है, तो आगे कुछ सोचने समझने की ज़रूरत ही नहीं है, सीधा यहाँ से आप आगे बढ़ते जाइए। आप देख पा रहे हैं कि कितने आसान तरीके से इन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हम लोगों ने कई क्वेश्चन को अब तक बनाया, एकदम आसान तरीके से। तो ऐसे ही छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को आपको भी सीखने की, समझने की ज़रूरत है और इनका यूज़ करके आप बड़े से बड़े क्वेश्चन को, और बड़ा क्वेश्चन तो आता नहीं आपके टीयर वन में, सब सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं। आगे के और थोड़े आगे हम लोग बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि और कितने आसान आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके प्रीवियस ईयर में, ठीक है। तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत आपको नहीं है। अब यहाँ जाइए, इन्हीं छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान रखना है और यदि ध्यान रखने में आपको समस्या हो तो वीडियो को एक से ज़्यादा बार देखिए, बार-बार देखिए, ताकि ये सारे कॉन्सेप्ट आपके ब्रेन में जाके फिट कर जाएं। और इस टाइप के ढेर सारे क्वेश्चन हम लोग आपको प्रैक्टिस शीट में देते हैं, उस क्वेश्चन को बनाइए और इनके अलावा भी और भी ढेर सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन को आप बनाइए। कहीं भी किसी भी प्रीवियस ईयर, अ, पेपर को उठाइए, SSC के प्रीवियस ईयर पेपर को उठाइए, उसको सॉल्व कीजिए, क्वेश्चन आपसे बनते हुए नज़र आएंगे। अब आइए यहाँ पे हम लोग देखें, ये देखिए ए बी सी, मतलब डी तो नहीं है, डी ऑप्शन में गिवन नहीं है, डी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ देखिए ये साइंटिस्ट दिया हुआ है, ये कोविड नाइन्टीन दिया हुआ है, तो कोविड नाइन्टीन में क्या बताया गया, here to stay, कि आप लोग यहीं पे रहिए, रुकने की बात की गई, ठीक है। ये देखिए एज क्या था, कंजक्शन कनेक्टर, ये कनेक्टर, तो ये दोनों हमारा पहला सेंटेंस होना नहीं है, तय बात है कि सी से होगा हमारा पहला सेंटेंस। अब देखिए सी से दो ऑप्शन गिवन है, सी के बाद हम ए को रखें या बी को रखें। अब सी के बाद आगे चलते हैं, एज अ प्रिवेंशन, प्रिवेंशन के तौर पे देखिए कहीं रुकने के लिए, जैसे कोविड में जब लॉकडाउन लगा था तो हम लोगों को कहा गया, गवर्नमेंट का इंस्ट्रक्शन था कि आप सभी लोग अपने अपने घर पे रहें, सुरक्षित रहें, घर से बाहर बिना किसी ज़रूरी काम के ना निकलें, यही हम लोगों को इंस्ट्रक्शन था। तो उसके अकॉर्डिंग ये सारे स्टेप कब, अ, क-, क्यों लिए गए थे, तो प्रिवेंशन के, बचाव के कदम के तहत ये सरकार के द्वारा उठाए गए स्टेप्स थे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि पहला सी आएगा, सी के बाद क्या आएगा, बी आएगा, तो सी बी वाला ऑप्शन उठाइए और पुट कर दीजिए, हो गया आपका आंसर। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए ये सेंटेंस आपको थोड़ा सा बड़ा सा दिखने में लग रहा है, तो बड़ा सा दिया हुआ है सेंटेंस या दिखने में बड़ा लग रहा है, इसको देख के आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। हमने आपको जितनी बातें बताई बस उतना ही यूज़ करना है। देखिए ऑप्शन किससे शुरू हो रहा है, ए से, सी से और डी से। ए सी डी मतलब बी का कोई मतलब नहीं है, बी हमारा पहला सेंटेंस नहीं है, बी हमारा पहला सेंटेंस हो, होगा ही नहीं, इसलिए बी को पढ़ना ही नहीं है। अब देखिए यहाँ पे ये सेंटेंस शुरू हो रहा है वेन से, वेन क्या, कनेक्टर, कंजक्शन, ये बट कंजक्शन कनेक्टर, तो ना तो ये होगा पहला, ना तो बी, ना तो सी होगा पहला, ना तो ए होगा पहला, बी पहले से कैंसिल है, एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, डी, डी से होगा। अब डी के बाद देखिए, डी के बाद बी और डी के बाद सी। देखिए बिना सेंटेंस पढ़े हुए, बिना सेंटेंस को पढ़े हुए, सेंटेंस को देखते के साथ हम लोग कैसे इसको डिसाइड कर ले रहे हैं कि कौन सा हमारा पहला होगा। अब यहाँ पे देखिए अ हेयर, ठीक है, अ हेयर, ये एक छोटा सा खरगोश जानवर हेयर, ठीक है, तो उसकी बात की जा रही है। ये यहाँ पे नाउन आ गया, ये हमारा पहला सेंटेंस हो गया। अब इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिए और इसको पढ़ने के बाद इससे रिलेट करके हम लोग देख लेंगे कि बी को रखना है या सी को रखना है। A hare being pursued by an eagle, मतलब एक जो खरगोश था, हेयर था, उसका पीछा किसने किया, ईगल। तो एक ईगल ने, चील ने, बाज ने उसका पीछा किया। Took himself for refuge to the nest of a beetle, तो वो कहाँ चला गया, एक बिटल के नेस्ट में चला गया, ठीक है। तो मतलब बिटल क्या है, एक पक्षी है, उसके घोंसले में चला गया। Whom he begged to save him, और जिससे जाके उसने कहा कि भाई तुम मेरी रक्षा करो, तुम मुझे बचाओ, ठीक है। अब इसके बाद बी और सी पढ़ना है हम लोगों को। अब पढ़ते हैं बी, यहाँ पढ़ते हैं द बिटल देयरफॉर इंटरसीडेड। अब जो बिटल था उसके रिक्वेस्ट को सुन के, ये जो बेग किया था, ये जो रिक्वेस्ट किया था उसको सुन के उसने क्या किया, ईगल के साथ हस्तक्षेप किया, ठीक है, बाधा डाला उसको, रोक टोक किया। Begging of him not to kill the poor supplicant, और उसे रिक्वेस्ट किया, कौन, ये बिटल, ये बिटल ईगल से रिक्वेस्ट किया कि भाई तुम इस पुअर खरगोश को मत मारो, ठीक है। And pleaded with him not to kill so small an animal, और उसे रिक्वेस्ट किया कि भाई हम तुमसे रिक्वेस्ट करते हैं ऐसे छोटे छोटे जानवरों को तुम मत मारा करो, ठीक है। अब देखिए when the eagle flew away, eagle चला गया, तो ईगल कब जाएगा, ये पहले उससे वार्ता होगी उसके बाद जाएगा कि पहले ही भाग जाएगा, पहले वार्तालाप होगी, मतलब डी के बाद क्या आएगा, बी आएगा, तो डी के बाद बी वाला ऑप्शन देखिए ये हमारा, ठीक है। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि बाय यूजिंग ऑप्शन और छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हम लोग कैसे सेंटेंस को और कैसे क्वेश्चन को टैकल कर रहे हैं। जैसे यहाँ देखिए ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ये भी आपको बड़ा सा क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है, ऑप्शन को देखिए ए बी और डी, मतलब सी नहीं चूज करना है। सी नहीं चूज करना हो तो भी, और मान लीजिए ए इसमें एक ऑप्शन सी से भी गिवन होता तो हम लोग कैसे एलिमिनेट करते ऑप्शन को। यहाँ देखिए ऑफ प्रेपोजिशन से शुरू हो रहा है, ऑफ ही वेंट मतलब वो दूर चला गया, ठीक है, ये होगा नहीं। अ मैन ये हो सकता है, a man who had to ये हो सकता है। एक्सीलेंटली वेल बहुत अच्छा, तो देखिए बहुत अच्छा मतलब क्या, कोई घटना घटी होगी उसके बाद उसके बारे में बहुत अच्छा बहुत बुरा बताया जाएगा, मतलब ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता, कैंसिल हो गया। आफ्टर अ वाइल थोड़ी देर के बाद, ये भी हमारा पहला सेंटेंस नहीं हो सकता क्योंकि पहले कोई घटना घटेगी उसके बाद बताया जाएगा कि उसके थोड़ी देर बाद ये हुआ, थोड़ी देर बाद वो हुआ। जैसे कहीं पे मान लीजिए कहीं कोई रॉबर आया, चोरी का घटना का अंजाम दिया, ठीक है, उसके थोड़ी देर के बाद किसी ने, घर वाले ने पुलिस को कॉल किया, थोड़ी देर के बाद पुलिस आई, तो पहले भाई चोरी की घटना तो घटेगी उसके बाद ना पुलिस को बुलाया जाएगा।
बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहले हमारा पहला सेंटेंस क्या हो जाएगा, बी वाला। बी में देखिए दो ऑप्शन है, बी के बाद सी और बी के बाद डी। अब देखिए इसको पढ़ना पड़ेगा हम लोगों को। A man who had two daughters married one to a gardener and other to a potter. मतलब एक आदमी था जिसकी दो बेटियां थी, उसने एक बेटी की शादी कर दी एक गार्डनर से, एक माली से, और दूसरे की शादी कर दी पॉटरर से, मतलब जो मिट्टी का बर्तन वगैरह बनाता है उससे दूसरी बेटी की शादी कर दी। After a while he paid a visit to the gardeners. तो थोड़ी देर के बाद, थोड़े समय के बाद उसने कहा, वो कहाँ गया, जो ये जो व्यक्ति था जिसकी दो लड़कियां थीं, वो कहाँ गया, गार्डनर के होम पे गया, मतलब पहली वाली लड़की के पास गया। And asked his daughter how she was, और लड़की से जाके पूछा कि बिटिया तुम कैसी हो। And how it fared with her, और इस लड़के से, गार्डनर से शादी करने के बाद अब वो कैसी है, कैसा उसको लग रहा है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, off he went to the potter's home, और उसके बाद कहाँ गया, वहाँ से दूर गया, पहली बिटिया के घर से दूर चला गया, और दूर कहाँ गया, पॉटरर के घर पे गया। तो सबसे पहले ये आएगा, उसके बाद ये आएगा। तो सबसे पहले ये शादी हुई दोनों बेटी की, उसके बाद गया वो अपनी बड़ी बेटी के घर, फिर गया छोटी बेटी के घर। तो बी के बाद क्या आएगा, डी। तो बी डी वाला ऑप्शन उठाइए, बी डी वाला ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर ए। हमारा आंसर क्या बना, तो हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। चलिए चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आते हैं हम लोग, इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, देखते हैं इसमें हम लोगों को क्या करना है। देखिए इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से आप देखिए। सबसे पहले ऑप्शन को देखिए हम लोग, ए डी, ए और डी, मतलब बी और सी तो हमें पढ़ना ही नहीं है। बी और सी हम लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बी और सी हमारा पहला सेंटेंस होने नहीं जा रहा है। तो सबसे पहले अब हम लोग ये डिसाइड करें कि बी होगा पहला या डी, सॉरी ए होगा पहला या डी होगा पहला। अब यहाँ देखिए किलिंग ऑफ ट्री, यहाँ देखिए किलिंग ऑफ ट्री, ये क्या मिला, beauty and killing of tree, spoiling of its beauty, उसकी जो सुंदरता है खराब हो गई, ठीक है। अब आइए यहाँ पे ओलिव ट्री, ये जो ओलिव ट्री है, रिडिक्यूल द फिग ट्री, मतलब ये एक पेड़ जो है ये एक दूसरे फिग ट्री का मजाक उड़ाया, और इसका मजाक उड़ाते हुए क्या क्या, while she was green all year round, कि ओलिव ट्री जो है वो हमेशा ग्रीन रहता है, ठीक है, all year round. The fig tree change its leaf with the season, और जो फिग का ट्री है उसका जो पत्ता है, उसका जो पत्ता है वो सीजन के साथ चेंज करता है, मतलब पतझड़ आएगा तो पत्ते झड़ जाएंगे, नए पत्ते निकलेंगे, लेकिन ओलिव ट्री के साथ ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये बात इसे बताया गया। ए में जरा पढ़े एट लेंथ, मतलब विस्तार से, पूरे डिटेल में, या एट लेंथ का एक फ्रेजल वर्ब के रूप में भी यूज होता है। एट लेंथ का यूज यदि फ्रेजल वर्ब के रूप में हो तो उसका मीनिंग होता है in detail, in detail. At length का दूसरा मीनिंग भी हम लोग यूज करते हैं, दूसरा मीनिंग होता है थोड़ी दूर पे, थोड़ा दूर, ठीक है, थोड़ा हट के। At length the olive tree branches broke with, olive tree का जो ब्रांच था वो टूट गया। टूट गया कैसे, कोई घटना घटी होगी इसके पहले, ठीक है।
तो सबसे पहले कि अब ए पहला नहीं होगा, डी होगा मेरा पहला। डी में दो ऑप्शन है, डी के बाद ए और डी के बाद बी। तो डी के बाद ए तो सूट ऐसे नहीं कर रहा है, अब डी के बाद बी ही होगा, ए कैंसिल है तो सीधी बात आंसर क्या बना, आंसर बना डी के बाद हमारा बी। ठीक है, बी को जरा पढ़ के भी देख लें हम लोग। A shower of, a shower of snow fell upon them and finding the olive full of foliage it settled upon its branches. ठीक है, सी भी पढ़ लिया जाए ताकि जो भी डाउट आपके मन में बचे कुछ हों सबके सब क्लियर हो जाए। Finding the fig tree without leaves the snow fell through the branches to the ground and did not injure it all. अब देखिए इसमें सी में बताया गया कि जो स्नोफॉल हुआ, जो बर्फबाजी हुई, बर्फबाजी जब हुई तो चूँकि फिग ट्री में कोई पत्ते नहीं थे तो सीधा जितना भी, अ, बर्फ़ था वो सब कहाँ गिर गया, ग्राउंड पे गिर गया। और इस तरीके से उसने, अ, फिग ट्री को थोड़ा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाया। ठीक है, जबकि स्नोफॉल में ये जो बर्फबाजी हुई, बर्फबाजी में क्या हुआ तो ओलिव ट्री जो था उस पर पूरी तरीके से वो गिरा। फॉलिएज का मतलब देखिए, फॉलिएज का मतलब होता है पत्ता, leaf. It settled upon its branches, तो बर्फ़ जो था ओलिव बोर्ड के पत्तों पे पूरी तरीके से ढक लिया, गिर गया, भर गया, उसका जो पत्ता था वो बर्फ़ से ढक गया। और ये पूरा का पूरा जो बर्फ़ था पत्तों के अलावा इनके ब्रांचेज को भी पूरी तरीके से ढक लिया। और उसके वेट के कारण ए में क्या हुआ भाई कि at length the olive tree branches broke, और उसके हेवी वेट के कारण बर्फ़ का जो हेवी वेट उस पर पड़ा उसके कारण क्या हुआ, ओलिव ट्री के जो ब्रांचेज थे वो ब्रेक करने शुरू कर दिए। ठीक है, तो सबसे पहले बर्फबाजी होगी, उसका वेट आएगा, वो उसके पत्तों पे और ब्रांचेज पे आया, उसके बाद उसके ब्रांचेज टूटने शुरू हुए। ये देखिए सेटल्ड अपॉन इट्स ब्रांचेज, और उसके बाद क्या हुआ, ब्रांच ब्रोक किया। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, डी के बाद बी। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि हम लोग कितने आसान तरीके से, कितने आसानी के साथ, कितने सहजता के साथ, कितने कंफर्ट के साथ, कितने इजीनेस के साथ हम लोग ऑप्शन का यूज़ करके और छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके कैसे रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को बिल्कुल आसान तरीके से बना पा रहे हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको भी अपने एग्ज़ाम में बिल्कुल आसानी के साथ, कंफर्ट के साथ इन सभी कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हुए एग्ज़ाम में जाके क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ऐसे ही सॉल्व करना है। इनके अलावा भी अभी कई कॉन्सेप्ट हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जिसकी चर्चा हम लोग करेंगे आज के बाद, अर्थात रीअरेंजमेंट के नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है, तो इनके अलावा और जो टाइप्स बचे हुए थे, जो चार टाइप्स हमने आपको दिखाए, उसमें से कुछ टाइप्स को हम लोगों ने आज के इस क्लास में डील किया, सीखा, बनाया। इनके अलावा जो रिमेनिंग बचे हुए टाइप्स हैं उनकी भी चर्चा हम आपके साथ करेंगे अपने रीअरेंजमेंट के अगले लेक्चर में, अर्थात रीअरेंजमेंट पार्ट टू में, सो that कि आपके SSC एग्जाम में जो आपका CGL tier one exam होना है, CHSL tier one exam होना है, इसमें से किसी भी एग्ज़ाम में यदि इनमें से कोई भी पैटर्न आपसे पूछा जाए तो आप बिल्कुल आसानी के साथ उसको बना पाएँ और अपना सिलेक्शन करवा के एग्ज़ाम से बाहर आ पाएँ। बात समझ में आई? तो ऐसे पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आपको पढ़ने की ज़रूरत है। क्लियर? चलिए तो आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग फिर अपने अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद।